वह धाम जहाँ श्री राम ने शिवलिंग स्थापित किया था। पूरे भारत में भगवान शंकर के कुल मिलाकर बारह ऐसा शिव मंदिर है जहाँ के शिवलिंग को Jyotirlinga की प्रतिष्ठा दी गई है। ऐसे शिव के बारह Jyotirlinga मंदिर पूरे भारत में हैं, जिनकी भारी प्रसिद्धि है। उन्हीं ज्योतिर्लिंगों में से एक है Rameshvaram dham, जो हिंदुओं में जन जन की आस्था का केंद्र है। कहा जाता है कि इस धाम की स्थापना स्वयं भगवान श्री राम ने की थी। Lanka पर आक्रमण करने से पूर्व श्री राम ने स्वयं ही इस शिवलिंग की स्थापना की थी। इस स्थापना के बाद ही प्रभु श्री राम ने नल और नील के द्वारा विश्व का प्रथम सेतु पुल का निर्माण करवाया था। राम ने इस शिवलिंग की आराधना करने के बाद ही नल नील द्वारा निर्मित पुल से होकर Lanka पहुंचे और फिर Lanka पर आक्रमण किया। इस स्थापना की कहानी यह है कि भगवान श्री राम ने लंकापति रावण से युद्ध में अपनी विजय सुनिश्चित करने के लिए भगवान शिव की पूजा समुद्र तट पर शिवलिंग बनाकर की थी। भगवान शिव जी ने राम जी की पूजा से प्रसन्न होकर उन्हें युद्ध में विजयी होने का आशीर्वाद दिया था। तब प्रभु श्री राम ने शिव जी से यह प्रार्थना भी की थी कि आप सभी के कल्याण के लिए Jyotirlinga के रूप में यहीं पर सदैव निवास करें। उनकी इस प्रार्थना को भोले बाबा ने मान लिया था और तब से यह शिवलिंग रामेश्वरम में है। त्रेता युग में स्थापित इस शिवलिंग की आज कलयुग तक में भी पूजा हो रही है। इस Jyotirlinga की स्थापना के पीछे एक और कहानी पढ़ने को मिलती है। वह कहानी इस प्रकार है कि जब प्रभु श्री राम पर Lanka विजय प्राप्त कर चुके थे तो उन्होंने वहां से लौटकर गंधमादन पर्वत पर विश्राम किया था। लेकिन वहां कुछ ऋषि मुनियों ने उन्हें यह कहा कि रावण ब्राह्मण था और आपने उसकी हत्या की है, इसलिए आपके ऊपर ब्रह्म हत्या का दोष लगा है, जो केवल शिवलिंग की स्थापना और पूजा से ही यह दोष कट सकता है। शिवलिंग की स्थापना हेतु भगवान श्री राम ने हनुमान जी को कहा कि वे शिवलिंग लेकर आएं। तब हनुमान जी भगवान श्री भोलेनाथ को ढूंढते हुए कैलाश पर्वत पर पहुंचे, लेकिन वहां शिव जी का दर्शन उन्हें नहीं हो सका। तब हनुमान जी शिव जी के दर्शन के लिए वहीं तपस्या करने लगे, लेकिन इधर रामेश्वरम में हनुमान जी की प्रतीक्षा हो रही थी और शिवलिंग की स्थापना का शुभ मुहूर्त बीता जा रहा था। उधर भगवान शिव प्रकट होकर हनुमान जी को शिवलिंग प्रदान कर रहे थे और इधर मुहूर्त निकलने के भय से माता सीता बालू से बना हुआ शिवलिंग की स्थापना कर चुकी थी। जब हनुमान जी शिवलिंग को कैलाश से लेकर इधर रामेश्वरम पहुंचे तो उन्होंने पहले से बालू के बने हुए शिवलिंग को देखकर दुखी हो गए। भगवान श्री राम ने उनको समझाने का बहुत कोशिश किया, लेकिन वे खुश नहीं हुए। तब भगवान श्री राम ने हनुमान जी से कहा कि अभी सीता के द्वारा स्थापित शिवलिंग को तुम उखाड़ दो तो मैं तुम्हारे लाए हुए शिवलिंग की स्थापना कर दूंगा। परंतु शक्तिशाली होने के बाद भी हनुमान जी उस शिवलिंग को नहीं उखाड़ सके और अंत में बेहोश होकर गंधमादन पर्वत पर जाकर गिर पड़े। परंतु जब होश में आ गए तब श्री राम ने उनके लाए हुए शिवलिंग को भी वहीं पर नजदीक में ही स्थापित कर दिया, जिसका नाम हनुमदीश्वर रखा गया। श्रावण के महीने में रामेश्वरम के जलाभिषेक करने को बहुत अधिक महत्ता है। देश के कोने-कोने से लोग यहाँ जलाभिषेक करने को आते हैं। माना यह भी जाता है कि यहाँ रामेश्वरम के शिवलिंग की पूजा करने से ब्रह्म हत्या का दोष भी दूर हो जाता है। यही नहीं, रामेश्वरम को दक्षिण का काशी की मान्यता भी दी गई है। यहाँ की भूमि को भगवान श्री राम और शिव की कृपा से मोक्षदायिनी माना गया है। रामेश्वरम के शिवलिंग के बारे में जानकर आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।